प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हर एक्टिविटी पर विपक्ष की नजर रहती है। सत्रह सितंबर को अपने जन्मदिन पर पीएम मोदी ने नामीबिया से लाए गए चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा। इस दौरान पीएम मोदी चीतों की फोटोग्राफी करते हुए भी नजर आए थे। सफारी टोपी और सनग्लासेस के साथ पीएम मोदी के फोटोग्राफी का अंदाज किसी प्रोफेशनल से कम नहीं लग रहा था, लेकिन इसी दौरान विपक्ष ने बिना देखे कैनन और Nikon की बहस शुरू कर दी। दरअसल टीएमसी के सांसद जवाहर सरकार ने पीएम का मजाक उड़ाते हुए उनकी एक मॉर्फ्ड फोटो यानी कि एडिट की हुई फोटो शेयर की। उन्होंने इस फोटो को ट्विटर पर शेयर करते हुए लिखा, सभी आंकड़ों पर ढक्कन रखना एक बात है, लेकिन कैमरे के लेंस पर कवर रखना सरासर दूरदृष्टि है। लेकिन जैसे ही टीएमसी नेता ने पीएम मोदी की एडिटेड फोटो शेयर की, वैसे ही बीजेपी के नेता सुकांत मजूमदार ने टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी को घेर लिया। उन्होंने बताया कि टीएमसी नेता द्वारा शेयर की गई पीएम मोदी की तस्वीर में कैनन कवर वाला है, लेकिन कैमरा Nikon का दिखाई दे रहा है। बीजेपी नेता सुकांत मजूमदार ने ट्वीट करते हुए लिखा, टीएमसी के राज्यसभा सांसद कैनन कवर के साथ Nikon कैमरे की एक एडिटेड फोटो शेयर कर रहे हैं। फेक प्रोपेगेंडा फैलाने की इतनी बुरी कोशिश हुई है। ममता बनर्जी किसी बेहतर व्यक्ति को हायर करें जिसके पास कम से कम कॉमन सेंस तो जरूर हो। वहीं जैसे ही मजूमदार ने सरकार की जमकर फटकार लगाई, उसके तुरंत बाद ही सरकार ने अपना पोस्ट डिलीट कर दिया। लेकिन आपको बता दें कि ये कोई पहली बार नहीं है जब जवाहर ने पीएम मोदी की फेक फोटो शेयर की हो। इससे पहले भी उन्होंने पीएम मोदी की एक फेक फोटो शेयर की थी। वरिष्ठ पत्रकार अशोक श्रीवास्तव ने जवाहर सरकार की ओर से ताजा और पहले भी पोस्ट की गई एक फेक फोटो को शेयर किया था। उस फोटो में पीएम मोदी को मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी के सामने हाथ जोड़े दिखाया गया था। उस फोटो के मामले में भी जवाहर सरकार को लोगों ने खूब खरी खोटी सुनाई थी और तब भी उनको अपना ट्वीट डिलीट करना पड़ा था। वहीं जवाहर की ओर से मोदी की फेक फोटो ट्वीट करने के बाद सोशल मीडिया यूजर्स भड़क गए हैं। उन्होंने सरकार के नाम से लेकर कांग्रेस से उनके जुड़ाव के अलावा और मुद्दों पर जमकर नाराजगी जताई। वहीं आपको बता दें कि नामीबिया से एक स्पेशल फ्लाइट से शनिवार सुबह आठ चीते भारत पहुंचे। इनमें से तीन को पीएम मोदी ने मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में छोड़ा, जबकि बाकी पांच को अन्य नेताओं द्वारा छोड़ा गया। बाकी आपकी इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक एंड शेयर जरूर करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो News Tak को जरूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।